EXAM21 के प्लेटफॉर्म पर आपका वेलकम है। इस सेशन में हम लोग उत्तर प्रदेश राज्य से संबंधित इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को देखेंगे और यह प्रश्न और यह इस प्रश्नों की जो श्रृंखला है वह उत्तर प्रदेश राज्य के संगीत, कला एवं लोक नृत्य से संबंधित है। और यह प्रश्न उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग के द्वारा 2023, 2023 के जो आर ओ ए आर ओ यानी समीक्षा अधिकारी और समीक्षा सहायक समीक्षा अधिकारी के एग्जाम को ध्यान में रखते हुए तैयार किया गया है। और यह क्वेश्चंस बहुत ही इंपॉर्टेंट है, हमेशा एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो आइए इस श्रृंखला के प्रश्नों को हम लोग प्रारंभ करते हैं। और इस श्रृंखला का फर्स्ट क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश में भातखंडे हिंदुस्तानी संगीत महाविद्यालय किस नगर में स्थित है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, हमेशा एग्जाम में पूछा जाता है, इसलिए ध्यान रखना है। आर ओ ए आर ओ के एग्जाम में भी पिछले कई बार यह क्वेश्चन पूछा गया है। यूपी पीसीएस यानी उत्तर प्रदेश पीसीएस के एग्जाम में भी यह क्वेश्चन पूछा गया है, लोअर पीसीएस के भी एग्जाम में पूछा गया है। तो हमेशा ध्यान रखना, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप मिस न करिएगा इसे। प्रश्न को एक बार फिर हम लोग देख लेते हैं। उत्तर प्रदेश में भातखंडे हिंदुस्तानी संगीत महाविद्यालय किस नगर में स्थित है? ऑप्शन ए है लखनऊ में, ऑप्शन बी प्रयागराज में, ऑप्शन सी वाराणसी में एंड ऑप्शन डी हरिद्वार में। इसका सही आंसर होगा ए, लखनऊ में है। और इस भातखंडे हिंदुस्तानी संगीत महाविद्यालय के स्थापना से संबंधित भी इंपॉर्टेंट बातें हैं कि इसे 1960 में स्टेबल किया गया। ओके, भातखंडे हिंदुस्तानी संगीत महाविद्यालय की स्थापना 1960 में की गई और आगे चल कर के 1966 में 66 में, ओके, यह जो संगीत विद्यालय था यह उत्तर प्रदेश सरकार के संस्कृत डिपार्टमेंट यानी विभाग के अंतर्गत कर दिया गया या नियंत्रण में कर दिया गया, आप ऐसे भी कह सकते हैं। और फिर आगे चल कर के वर्ष 2001 में, बहुत इंपॉर्टेंट है कि 2001 में आगे चलकर इस महाविद्यालय को डीम विश्वविद्यालय का दर्जा प्रदान किया गया और इसका नाम बदल करके भातखंडे संगीत संस्थान कर दिया गया। ओके, तो यह क्वेश्चन भी आपसे एग्जाम में पूछा जाता है कि भातखंडे हिंदुस्तानी संगीत महाविद्यालय की स्थापना कब की गई, तब आप सन में 2001 टिक कर दीजिएगा। ओके, इसके पहले यह संगीत विद्यालय के नाम से था, लेकिन भातखंडे हिंदुस्तानी संगीत महाविद्यालय का इस, इसका नाम पड़ा 2001 में। तो यह बहुत ही इम्पॉर्टेंट है और यहाँ पर ध्यान रखना है, भातखंडे जी के जन्म शताब्दी के अवसर पर इसे 1907 में इसकी स्था 1960 में ध्यान रखना है 60 में इसकी स्थापना की गई थी। बढ़ते हम लोग अगले प्रश्न की ओर। प्रश्न है, उत्तर प्रदेश संगीत नाटक अकादमी की स्थापना कब की गई? ऑप्शन ए है 1960, ऑप्शन बी उन्नीस option C उन्नीस and option D 1975। Okay, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसका सही आंसर होगा बी उन्नीस यानी 1963 में इसे स्टेबल किया गया उत्तर प्रदेश संगीत नाटक अकादमी अकेडमी को। ओके, ये स्थापना उन्नीस में हुई और वह भी 13 नवंबर को हुई है, तो ध्यान रखना है 13 नवंबर उन्नीस को इस <clears throat> संस्थान की स्थापना की गई। बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको ध्यान रखिएगा आप लोग कि तिरसठ में की गई। और इस अकादमी के द्वारा संगीत, नृत्य, नाटक, लोक संगीत तथा लोक नाट्य की परंपराओं के प्रचार प्रसार और संवर्धन तथा परिरक्षण का कार्य किया जाता है। तो यह बहुत ही इंपॉर्टेंट है। 13 नवंबर उन्नीस सौ नाइनटीन सिक्सटी थ्री में इसे स्टेबल किया गया। ओके, और यहाँ पर ध्यान रखना है, यह भी उत्तर प्रदेश संगीत नाटक अकेडमी भी लखनऊ में स्थित है। तो यह भी जान लीजिए कि अगला क्वेश्चन अगर आपसे पूछा जाता है कि उत्तर प्रदेश संगीत नाटक अकादमी कहाँ स्थित है, उत्तर प्रदेश के किस शहर में स्थित है, तो उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ में स्थित है। ओके, अगला प्रश्न है, नृत्य की कौन सी शैली उत्तर प्रदेश की देन है? ऑप्शन ए कथकली शैली, option B Kathak, option C Odissi शैली एंड ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। इसका सही आंसर होगा बी कथक शैली उत्तर प्रदेश की देन है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। जबकि कथकली केरल राज्य से बिलोंग करती है, यानी कथकली जो नृत्य है वह केरल राज्य में होता है। यह भी एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है, आपसे हमेशा पूछा जाता है। इसके बाद कथक उत्तर प्रदेश हो ही गया, ओके, यानी यूपी हो गया। और ओडिसी शैली उड़ीसा में, ये भी इम्पॉर्टेंट है कि यह उड़ीसा में है। और डी है इनमें से कोई नहीं, तो ये हो नहीं सकता। ओडिसी उड़ीसा राज्य से रिलेट है, कथकली केरल राज्य से और कथक उत्तर प्रदेश राज्य की देन है या उत्तर प्रदेश राज्य से रिलेट है। ओके, अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा नृत्य उत्तर प्रदेश से संबंधित नहीं है? तो उत्तर प्रदेश से संबंधित नहीं है। ऑप्शन ए कहला है चेरकुला, ऑप्शन बी कठपुतली नृत्य, ऑप्शन सी मयूर नृत्य और ऑप्शन डी रासलीला। ओके, तो यहाँ पर उत्तर प्रदेश से संबंधित नहीं है, ध्यान रखना है आप लोगों को, क्योंकि नहीं है करके काफ़ी क्वेश्चंस आयोग गलत कराता है और आते हुए क्वेश्चन भी आप लोग गलत कर देते हैं, इसलिए हमेशा ध्यान रखना है कि कौन नहीं है। तो चरकुला नृत्य उत्तर प्रदेश में होता है, इम्पॉर्टेंट है। इसके बाद मयूर नृत्य भी उत्तर प्रदेश में होता है, या व्रज के क्षेत्रों में, मथुरा के क्षेत्रों में यह मयूर नृत्य होता है। रासलीला यह भी होता है, रासलीला यह भी व्रज भूमि के क्षेत्रों में होता है, मथुरा के क्षेत्रों में प्रचलन में है। इस प्रकार कठपुतली नृत्य उत्तर प्रदेश में नहीं होता है, तो उत्तर प्रदेश राज्य से संबंधित नहीं है, तो ऑप्शन होगा बी, कठपुतली नृत्य उत्तर प्रदेश राज्य से संबंधित नहीं है। अगला प्रश्न है, मुगल काल में संगीत का सबसे बड़ा केंद्र कौन सा था? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ऑप्शन ए है Agra, option B Mathura, option C Lahore and option D Delhi. इसका सही आंसर होगा ए आगरा, क्योंकि यहाँ पर कह रहा है मुगल काल में, यानी मुगल साम्राज्य में मुगल राजाओं के द्वारा या शासकों के द्वारा, मुगल रूलर के द्वारा संगीत को बढ़ावा दिया गया। तो यहाँ पर ध्यान रखना है कि आगरा क्यों आंसर होगा, क्योंकि मुगल राजाओं की राजधानी या मुगल शासकों की राजधानी आगरा और दिल्ली थी। ओके, तो आगरा और दिल्ली थी और अकबर जहांगीर के समय में, या यूँ कह लीजिए कि शाहजहां औरंगजेब भी आगरा में अधिकांश समय तक राजधानी के रूप में रहे और शाहजहां ने दिल्ली राजधानी स्टेबल किया। तो फिर भी संगीत को जब इन लोगों ने बढ़ावा दिया, औरंगजेब ने तो संगीत पर रोक लगा दिया था, तो औरंगजेब की बात ही नहीं करना है, लेकिन अकबर, जहांगीर और शाहजहां के समय में संगीत चलता रहा और यह मुख्य केंद्र कह लीजिए या सबसे बड़ा केंद्र जो था वह आगरा था। तो यह बहुत इंपॉर्टेंट है, इसका सही आंसर होगा ए आगरा। अगला प्रश्न है, उत्तर प्रदेश का सर्वाधिक प्रचलित लोक नृत्य है? Option A Charkula, option B Kalabazi, option C Raslila and option D Nautanki. तो इसका सही आंसर जो होगा वह डी होगा, नौटंकी उत्तर प्रदेश का सर्वाधिक प्रचलित लोक नृत्य है, इस बात को ध्यान रखना है। ओके, अगला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्रुपद धमार गायन शैली का प्रवर्तक किसे माना जाता है? ऑप्शन ए है Tansen, option B Amir Khusro, option C Swami Haridas and option D Baiju Bawra. Okay, तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसका सही आंसर होगा सी स्वामी हरिदास। ध्रुपद धमार गायन शैली के प्रवर्तक इन्हें माना जाता है स्वामी हरिदास को। अब यहाँ पर एक बात और ध्यान रखना है, बैजू बावरा भी बहुत मशहूर संगीतकार रहे हैं। और इसके बाद जो फर्स्ट है तानसेन, तानसेन भी बहुत महत्वपूर्ण रहे हैं, मुगल बादशाह अकबर के समकालीन रहे हैं। जो बी है आपके एग्जाम में भी पूछा जाता है, हमेशा ध्यान रखना है कि अमीर खुसरो भी शायर भी थे, संगीतकार भी थे, कई रागों का जन्म भी दिया है या फिर कई रागों को का आविष्कार करता भी इन्हें माना जाता है। ओके, लेकिन यहाँ सबसे बड़ी इंपॉर्टेंट बात यह है कि अमीर खुसरो जो मुगल दिल्ली सल्तनत का शासक अलाउद्दीन खिलजी था, अलाउद्दीन खिलजी के राज दरबार में यही अमीर खुसरो रहते थे। ओके, तो अलाउद्दीन खिलजी के अलाउद्दीन खिलजी के राज दरबार में यह रहते थे और इन्हीं अमीर खुसरो को तूतिए हिंद के नाम से पुकारा जाता है या कहा जाता है, यानी भारत के तोता के नाम से यह प्रसिद्ध थे। ओके, तो बहुत इंपॉर्टेंट यह पर्सनालिटी है तानसेन अकबर के समय में, अमीर खुसरो अलाउद्दीन खिलजी के समय में, खिलजी डायनेस्टी के काल में थे समकालीन। स्वामी हरिदास जी इस ध्रुपद धमार गायन शैली से संबंधित हैं या प्रवर्तक माने जाते हैं। ओके, बढ़ते हम लोग अगले प्रश्न की ओर। प्रश्न है, बड़ा खे, बड़ा ख्याल शैली का प्रवर्तक किसे माना जाता है? Option A Wajid Ali Shah, option B Hussain Sharqi, option C Asaf Uddaula and option D Ibrahim Shah Sharqi. तो इसका सही आंसर होगा बी हुसैन सरकी, यानी हुसैन शाह सरकी पूरा नाम था। तो हुसैन सरकी बड़ा ख्याल शैली का इन्हें प्रवर्तक माना जाता है। और यहाँ पर ध्यान रखना है कि हुसैन सरकी यानी यह सरकी राजा जो थे उत्तर प्रदेश के जौनपुर में इनकी कैपिटल थी या राजधानी थी। मध्यकाल में ये राजा इन क्षेत्रों पर शासन कर रहे थे, सरकी शासक या सरकी राजवंश के लोग। और यह जौनपुर के क्षेत्रों में या जौनपुर इनका मुख्य केंद्र था या कैपिटल थी, राजधानी थी, और उस समय संगीत और शिक्षा का महत्वपूर्ण केंद्र था। ओके, यहाँ पर जौनपुर में अरबी और फारसी शिक्षा भी दी जाती थी। इसीलिए आप पढ़ेंगे तो कि सूरी वंश का जो शासक था शेर शाह सूरी की जो शिक्षा हुई थी वह जौनपुर में ही हुई थी। इसीलिए जौनपुर को पूर्व का सिराज भी कहा जाता है, यह भी आपके एग्जाम में पूछा जाता है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि पूर्व का सिराज कौन है, तो जौनपुर है। तो इस प्रकार इस क्वेश्चन का जो आंसर होगा वह बी होगा हुसैन शाह शर्की बड़ा ख्याल शैली का प्रवर्तक इन्हीं को माना जाता है। अगला प्रश्न है, किसके काल में ठुमरी को लोकप्रियता मिलनी प्रारंभ हो गई? ऑप्शन ए है इब्राहिम शाह शर्की, ऑप्शन बी है आसफ उद्दौला, ऑप्शन सी वाजिद अली शाह और ऑप्शन डी है सफदर जंग। तो इसका सही आंसर होगा सी वाजिद अली शाह। वाजिद अली शाह के समय में जो ठुमरी को लोकप्रियता मिलनी प्रारंभ हुई, बहुत इंपॉर्टेंट है और यह अवध के जो प्रमुख थे या नवाब थे वाजिद अली शाह। ओके, अगला प्रश्न है, कौन सा घराना ख्याल व ध्रुपद गायन के लिए जाना जाता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एक बार फिर हम लोग देख लेते हैं कि कौन सा घराना ख्याल व ध्रुपद दोनों के लिए ध्यान रखना है, ख्याल व ध्रुपद गायन के लिए जाना जाता है। ऑप्शन ए है Agra, option B Kirana, option C Banaras and option D Lucknow. इसका सही आंसर होगा बी किराना घराना। ओके, बहुत इंपॉर्टेंट है। अगला प्रश्न है, उत्तर प्रदेश में कहार जाति द्वारा किया जाने वाला चौरसिया नृत्य निम्नलिखित में से किस जिले में आयोजित किया जाता है? ऑप्शन ए है Mirzapur, option B Gorakhpur, option C Hamirpur में, ऑप्शन डी जौनपुर में। इसका सही आंसर होगा डी जौनपुर के क्षेत्रों में यह चौरसिया नृत्य किया जाता है। तो यह इंपॉर्टेंट है। हालाँकि जौनपुर के अन्य सटे जिलों में भी, जनपद में भी किया जाता है, लेकिन जौनपुर इसका जो केंद्र माना जाता है या हृदय स्थली कह लीजिए, ये माना जाता है चौरसिया नृत्य का। ओके, तो यह बहुत इंपॉर्टेंट है। प्रश्न है, प्रसिद्ध चरकुला नृत्य संबंधित है अवध से, बुंदेलखंड से, व्रजभूमि से और डी रुहेल से, रुहेलखंड से। इसका सही आंसर होगा सी व्रजभूमि से संबंधित है चरकुला नृत्य। ओके, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये बार बार एग्जाम में पूछा जाता है। प्रश्न है, अगला प्रश्न है, लोक नृत्य राहुला का संबंध उत्तर प्रदेश के किस एक क्षेत्र से है? ऑप्शन ए पूर्वी, ऑप्शन बी पश्चिमी, ऑप्शन सी मध्य and option D Bundelkhand. Okay, इसका सही आंसर होगा डी बुंदेलखंड के क्षेत्रों से रिलेट है, यानी राहुला लोक नृत्य बुंदेलखंड के क्षेत्रों में किया जाता है। यह इंपॉर्टेंट है।
अगला इंपॉर्टेंट प्रश्न है, अतरौलिया घराने का मूल स्थान कहाँ है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आप ऑप्शन ए है Azamgarh, option B Aligarh, option C Prayagraj and option D Bareilly. तो अतरौलिया जो घराना है यह रिलेट है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। बी आंसर इसका सही होगा अलीगढ़ से। ओके, और अलीगढ़ जिले के अतरौलिया कस्बा पड़ता है, ध्यान रखना है, अतरौलिया कस्बा जो पड़ता है, यह अतरौलिया कस्बा यह इस अतरौलिया घराने का जो अतरौलिया संगीत घराने का जो मूल केंद्र है कह लीजिए, या सेंटर है या हृदय स्थली है। और यहाँ के जो अतरौलिया घराने के जो प्रसिद्ध जो संगीतकार थे या गायक थे या इस घराने के संस्थापक हैं, या भी आपसे एग्जाम में पूछा जाता है, इंपॉर्टेंट है, वह काले खां हैं, ध्यान रखना है, वह काले खां हैं और चाँद खां। तो काले खां और चाँद खां बहुत ही इम्पॉर्टेंट हैं, काले खां और चाँद खां इस अतरौलिया घराने के आप कह लीजिए फाउंडर थे, संस्थापक थे। और अतरौलिया घराना ध्रुपद धमार के लिए अधिक लोकप्रिय है। तो संगीत के जो ध्रुपद धमार शैली है उसका ओरिजिन कह लीजिए यहीं से हुआ है या फिर प्रसिद्ध है। और यहाँ के इस शैली के जो प्रमुख हैं, संस्थापक हैं, काले खां और चाँद खां। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, हमेशा आपसे पूछा जाता है, इसलिए ध्यान रखना है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन एक सुमेलित नहीं है? Option A Dewa Barabanki, option B Alha Mahoba, option C Karma Mathura और ऑप्शन डी कजरी मिर्जापुर। तो यहाँ पर ध्यान रखना है कि देवा शरीफ बाराबंकी ये सही है, आल्हा महोबा के क्षेत्रों में गाया जाता है यह भी सही है। तो आल्हा महोबा ही नहीं, आप ऐसे कह लीजिए कि बुंदेलखंड के क्षेत्रों में, और महोबा, झांसी और ये सब क्षेत्र जो है बहुत ही इम्पॉर्टेंट है, इन क्षेत्रों में आल्हा गाया जाता है, हालांकि उत्तर प्रदेश के अन्य क्षेत्रों में, लेकिन जो मुख्य सेंटर है वह यही है, महोबा खंड है। ओके, महोबा खंड के नाम से जाना जाता है। आल्हा उदल जो सेनापति थे वह महोबा खंड, महोबा खंड के ही रहने वाले थे। इसके बाद कह रहा है ऑप्शन डी कजरी मिर्जापुर। कजरी मिर्जापुर के क्षेत्रों में, वाराणसी के क्षेत्रों में, भदोही के क्षेत्रों में, या मिर्जापुर कह लीजिए मेन सेंटर है। ओके, तो यह इम्पॉर्टेंट है, लेकिन जो कर्मा कह रहा है मथुरा, यह गलत है। तो यहाँ पर क्वेश्चन है सुमेलित नहीं है, इस तरह के क्वेश्चनों पर आपको ध्यान रखना है कि सुमेलित कौन नहीं है। तो यहाँ पर सी सुमेलित नहीं है, यानी कर्मा मथुरा रिलेट नहीं है, जबकि देवासरी बाराबंकी, आला महोबा, कजरी मिर्जापुर है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है।
अगला प्रश्न है, इंपॉर्टेंट, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन एक उत्तर प्रदेश का लोकगीत नहीं है? उत्तर प्रदेश का लोकगीत नहीं है। ऑप्शन ए बिरहा, बिरहा तो उत्तर प्रदेश का लोकगीत है। ऑप्शन बी कह रहा है ढोला मारू, ढोला मारू उत्तर प्रदेश से रिलेट नहीं है। ऑप्शन सी कह रहा है कजरी, कजरी उत्तर प्रदेश से रिलेट है। और रसिया, रसिया भी उत्तर प्रदेश से संबंधित है। तो यहाँ पर ध्यान रखना है कि रसिया ब्रज के क्षेत्रों में होता है, यानी डी है। कजरी, कजरी पूर्वांचल के क्षेत्रों में मुख्य रूप से ऊपर के क्वेश्चंस में हम लोग देख, देखे हैं, मिर्जापुर, भदोही और वाराणसी और चंदौली जिले के सब केंद्र में कजरी गाया जाता है और मुख्य रूप से मिर्जापुर डिस्ट्रिक्ट यानी जिला है। बिरहा पूर्वांचल में गाया जाता है, बहुत इंपॉर्टेंट है, कई बार क्वेश्चंस पूछा गया है, उत्तर प्रदेश मेंस के भी एग्जाम में एक क्वेश्चंस आया है ऑब्जेक्टिव के क्वेश्चंस में। जबकि डी कह रहा है ढोला मारू नहीं है, ढोला मारू राजस्थान का लोकगीत है। ओके, तो यहाँ पर ध्यान रखना है कौन नहीं है, तो इसका सही आंसर होगा बी नहीं है, ढोला मारू नहीं है, ढोला मारू राजस्थान का लोकगीत है। अगला प्रश्न है, बिरहा, रसिया, आल्हा आदि लोकगीतों की परंपरा किस प्रदेश में पाई जाती है? ऑप्शन ए यानी क्वेश्चन यह करा है बिरहा, रसिया और आल्हा लोकगीत किस राज्य में गाए जाते हैं या परंपरा किस प्रदेश में, लोकगीतों की परंपरा किस प्रदेश में पाई जाती है? ऑप्शन ए है Rajasthan, option B Madhya Pradesh, option C Uttar Pradesh और ऑप्शन डी गुजरात। इसका सही आंसर है उत्तर प्रदेश, क्योंकि बिरहा, रसिया, आल्हा उत्तर प्रदेश राज्य से रिलेट है। आल्हा बुंदेलखंड के क्षेत्रों की ओर यानी महोबा खंड की तरफ गाया जाता है, रसिया मथुरा ब्रज के क्षेत्रों में और बिरहा पूर्वांचल के क्षेत्रों में। ओके, इसलिए इसका सही आंसर होगा सी उत्तर प्रदेश होगा। अगला प्रश्न है, गिरजा देवी का संबंध किस घराने से है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, हमेशा यह क्वेश्चन पूछा जाता है। Option A Banaras, option B Kirana, option C Lucknow and option D Saharanpur. Okay, तो यह बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, यानी गिरजा देवी का संबंध किस घराने से है, तो इसका सही आंसर होगा बनारस। गिरजा देवी बनारस घराने से रिलेट है। अगला प्रश्न है, सहारनपुर घराने के संस्थापक कौन थे? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सहारनपुर घराने के संस्थापक कौन थे? ऑप्शन ए है मोहम्मद जमा, ऑप्शन बी बंदे Ali Khan, option C Behram Khan and option D इनमें से कोई नहीं। इसका सही आंसर होगा ए मोहम्मद जमा सहारनपुर घराने के संस्थापक थे। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ओके, अगला प्रश्न है, किस घराने में ठुमरी अंग गायकी को अधिक प्रसिद्धि मिली? Option A Kirana, option B Banaras, option C Lucknow and option D Agra. इसका सही आंसर होगा बी बनारस। बनारस घराने के अंतर्गत ठुमरी को प्रसिद्धि मिली, ठुमरी अंग गायकी को काफी लोकप्रियता मिली अथवा प्रसिद्धि मिली। ओके, तो इसका सही आंसर होगा बी। ओके, अगला प्रश्न है, बिस्मिल्ला खां का संबंध किस घराने से है? Option A Banaras, option B Lucknow, option C Kirana and option D Agra. इसका सही आंसर होगा ए बनारस घराने से। बिस्मिल्ला खां बनारस घराने से संबंधित है, बहुत इंपॉर्टेंट है। अगला प्रश्न है, उत्तर प्रदेश के मिर्जापुर जिले में आदिवासियों द्वारा किया जाने वाला नृत्य निम्नलिखित में से कौन सा है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। Option A Chaurasia, option B Karma, option C Chauchari and option D Nautanki. इसका सही आंसर होगा बी कर्मा है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्वेश्चन है, प्रसिद्ध ठुमरी गायिका गिरजा देवी का जन्म किस शहर में हुआ था? Option A Lucknow, option B Aligarh, option C Moradabad and option D Varanasi. Okay, तो थोड़ा ये मिसप्रिंट हो गया है, वाराणसर हो गया है, वाराणसी आप लोग पढ़िएगा, वाराणसी, वाराणसी में हुआ था। ओके, तो इसका सही आंसर होगा डी वाराणसी में, यानी ठुमरी, प्रसिद्ध ठुमरी की गायिका गिरजा देवी का जन्म वाराणसी में हुआ था। अगला प्रश्न है, किराना घराना का जनक किसे माना जाता है? ऑप्शन ए है Bande Ali Khan, option B Karim Khan, option C Waheed Khan and option D Chand Khan. इसका सही आंसर होगा ए बंदे अली खां को किराना घराना का जनक माना जाता है, जनक या फादर माना जाता है। ओके, तो यह इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे। तो यह उत्तर प्रदेश के संगीत कला एवं लोक नृत्य से संबंधित इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस थे। इसी तरह फिर हम लोग अगले सेशन में उत्तर प्रदेश राज्य से संबंधित इंपॉर्टेंट प्रश्नों की श्रृंखला के साथ मिलते हैं। तब तक के लिए धन्यवाद।